यूट्यूब के ऊपर एक वीडियो लगभग 10 लाख लोगों ने देख लिया है। उसके अलावा व्हाट्सएप पर भी कई लोग उसे देख रहे हैं। उस वीडियो में डॉक्टर विवेक बिंद्रा नाम का एक शख्स हैं जो अपने आप को मोटिवेशनल गुरु बताते हैं। कई सारे वीडियोस उनके चलते हैं, बहुत सारे लोग उनको देखते हैं। लेकिन आज सवाई माधोपुर में ऐसा हुआ कि उनके खिलाफ एक परिवाद पेश किया गया कोतवाली थाने में। डॉ. सुमित गर्ग यहाँ गर्ग हॉस्पिटल में पेशे से डॉक्टर हैं, वो यहाँ अपनी सर्विसेज दे रहे हैं। उन्होंने एक परिवाद दर्ज किया है। ये पूरा मामला क्या है, ये पूरी जानकारी के लिए हम डॉ. सुमित गर्ग से सीधे जुड़ेंगे। डॉक्टर साहब, आपका स्वागत है सवाई माधोपुर ऐप पर।
बहुत बहुत धन्यवाद।
डॉक्टर बिंद्रा है, इन्होंने एक वीडियो जो डाला है, ये क्या कुछ मामला है या क्या पर्टिकुलर कोई वर्ड है उससे आपको प्रॉब्लम है, आपत्ति क्या है एक्चुअली?
सर, हमें आपत्ति इस पूरे वीडियो से है। इस वीडियो का आगाज़ जहाँ से होता है उसमें पहला जो शब्द है डॉक्टर बिंद्रा ने यूज़ किया है, आ गए सफ़ेद कोट के खूनी लुटेरे।
देश में सफ़ेद कोट के खूनी लुटेरे आ गए हैं।
ये जो मामला है, इस मामले पर अचानक से आक्रोश क्यों?
सर, आज से कुछ दिन पूर्व तथाकथित डॉक्टर विवेक बिंद्रा जो अपने आप को एक मोटिवेशनल गुरु मानते हैं, उन्होंने एक वीडियो वायरल किया जिसमें उन्होंने जो वीडियो का आगाज़ किया उसमें पहला शब्द यही था, आ गए खूनी सफ़ेद कोट के खूनी लुटेरे। तो हमें पूर्णतः इस पर आपत्ति है कि हम जो डॉक्टर समाज है, डॉक्टर्स बिरादरी है, वो सुबह से शाम और रात 24 घंटे मरीजों की सेवा करती है और उनके दुख दर्द को अपना दुख दर्द मानते हुए उसको दूर करती है। इस इतना कर सब कुछ करने के बाद कोई भी उठे और कुछ भी कह दे तो मेरे ख्याल से ये गलत है। इसलिए मेरे को इसकी पीड़ा हुई कि जब हम 24 घंटे लोगों की और समाज की सेवा कर रहे हैं, उसके बाद एक आदमी केवल झूठी पब्लिसिटी हासिल करने के लिए, अपना बिजनेस बढ़ाने के लिए, बिजनेस है उसको ऊंचाइयां देने के लिए एक डॉक्टर समाज का सहारा ले रहा है और वो भी नेगेटिव करके। अगर उनको किसी डॉक्टर से आपत्ति थी, किसी से आपत्ति, देश में कानून है, संविधान है, वो मुकदमा दर्ज करते। अगर वो वाकई में समाज सुधारक हैं और समाज सुधारना चाहते हैं तो उसके लिए ऐसे वीडियो की मेरे ख्याल से कोई आवश्यकता नहीं है। वो जाएँ कोर्ट में मुकदमा दर्ज कराएं, अदालतें खुली हैं। जिस तरह से हमने उनके खिलाफ अदालतों में मुकदमे दर्ज कराए हैं या पुलिस में कंप्लेंट कराई, वो भी करा सकते थे किसी डॉक्टर के खिलाफ। वो कहते हैं कि 8 लाख डॉक्टर के होते हुए भी देश की चिकित्सा व्यवस्था है वो खराब है, इसके लिए डॉक्टर जिम्मेदार नहीं है। डॉक्टर अपने लिए काम कर रहे हैं, देश की जनसंख्या और डॉक्टर का अनुपात शायद वो निकाले, आज तक उन्होंने निकाला नहीं है। जिन देशों की वो बात कर रहे हैं वहाँ डॉक्टर और जनसंख्या अनुपात देखें वो बहुत कम है। इसके लिए अगर कोई जिम्मेदार है तो सरकार है, डॉक्टर कहाँ से हो सकता है? डॉक्टर के पास सुविधा कहाँ है? लेकिन वो फिर भी उस चीज़ का ब्लेम डॉक्टर के लिए देते हैं। वो कहते हैं एम्बुलेंस वाले से कमीशन लेते हैं डॉक्टर। अरे भाई, जिसने लिया उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करा दो। आप सब डॉक्टर्स के लिए कैसे कह सकते हो? किसी ने नहीं लिया, उनको कुछ नहीं पता है, केवल और केवल ये झूठी पब्लिसिटी स्टंट है और उसके लिए उन्होंने डॉक्टरों का सहारा लिया है, जिससे कि डॉक्टर समाज जो कि पूरे देश में, विश्व में हर जगह सर्व स्वीकार्य समाज है, सब लोग स्वीकार करते हैं, सब लोग डॉक्टरों की इज्जत करते हैं। तो उसने सोचा कि इससे अच्छा कोई प्लेटफॉर्म नहीं मिल सकता है, केवल डॉक्टरों को गाली दे दो जिससे सब लोगों तक मेरी बात पहुंच जाएगी और कुछ और लोग मुझे जानेंगे। ऐसी उनकी कुचेष्टा थी, इसके खिलाफ हमने आवाज़ उठाई है, हमने न्यायालय का की शरण ली है, न्यायालय जो भी कुछ होगा इसमें हमारे साथ न्याय करेगा।
डॉक्टर साहब, एक जो बात है, अभी भी कहीं ना कहीं कुछ डॉक्टर्स को अगर छोड़ दें और अगर हम रिपोर्ट्स, मीडिया रिपोर्ट्स की बात करें या और जो डेटाज आते हैं हमारे पास भी उनकी बात करें, तो अभी भी जो वो सफ़ेद कोट वाले एक जो उन्होंने वर्ड इस्तेमाल किया है, कहीं ना कहीं ऐसे कुछ लोग हैं समाज के अंदर जिनकी वजह से ये जो पेशा है ये इसमें कहीं ना कहीं एक कलंकित करता है। अब चाहे वो जांचों की भी आप आते आए दिन आप अखबारों में पढ़ते हैं, जांचों में भी कहीं ना कहीं कमीशन और भी चीज़ें हैं, कहीं ना कहीं उनका जो बात थी कोट किया उन्होंने किसी न किसी एग्जाम्पल के थ्रू तो कोट किया है। तो आप मानते हैं इस बात को कि आपकी बरादरी में भी कुछ ऐसे लोग हैं इस डॉक्टर बरादरी में जिनकी वजह से समाज में कहीं ना कहीं एक गलत निशान छोड़ रहा है वो चीज़?
सर, सही और गलत जीवन के दो पहलू हैं। हो सकता है ये बात रही हो जो आप कह रहे हैं, मैंने पूर्व में भी कहा, लेकिन अगर कुछ लोग हैं तो उनको आप जनता के सामने लाओ, कानून के सामने लाइए, लेकिन इस तरह से पूरे समाज को गाली दे देना। आ, उन्होंने अपने वीडियो में बताया है कि ब्लड सैंपल आया और डस्टबिन में डाल दिया।
खून निकालो, वॉश बेसिन में डाल दो।
आप ये देखिए, इस तरह की हरकत से समाज में क्या मैसेज जा रहा है। लोग अपनी जांच करवाना पसंद नहीं करेंगे, लोग अपना इलाज करवाना नहीं पसंद करेंगे। इससे क्या होगा? इससे समाज का भला तो नहीं हो रहा ना। अगर उन्हें कुछ लगता है कि भाई इसने कमीशन लिया, उसे वो, वो उसका वीडियो दिखाएं कि ये डॉक्टर ये कमीशन ले रहा है, उसका स्टिंग ऑपरेशन करें, ये कमीशन ले रहा है लैब वाले से, ये कमीशन ले रहा है एम्बुलेंस वाले से, उसको दिखाएं। लेकिन आपके पास कोई तथ्य नहीं, आपके पास कोई सबूत नहीं, लेकिन केवल और केवल पब्लिसिटी स्टंट के लिए आप इस तरह की हरकतें करें तो मेरे ख्याल से अशोभनीय है, इसलिए हम अदालत गए।
वो बिजनेस गुरु भी हैं, तो क्या आप और आपके जो बरादरी के जो डॉक्टर पे वाले पेशे वाले जो लोग हैं वो क्या उनसे बिजनेस सीखने के लिए भी कभी कायल हैं क्या? क्या ऐसा उनका ये एक स्टंट है?
सर, ये हो सकता है उनका एक अपना परसेप्शन रहा हो कि मैं इस तरह का वीडियो दूं और ये बात बोलूं, डॉक्टर मेरे से सीखे। मैं बड़े स्पष्ट रूप से आपको बात बताना चाहता हूं, हम बिजनेसमैन नहीं हैं, हम व्यापारी नहीं हैं, हम सेवक हैं। हमारा पहला धर्म जनता की सेवा करना है, बीमारों की सेवा करना है, उनके दुख को हरना है। हम भगवान शिव की तरह, जिस तरह भगवान शिव ने अब विष पिया, विष पान किया था, वैसे ही हम लोगों का दुख अपने ऊपर लेते हैं। हमें किसी से बिजनेस की जरूरत, बिजनेस टिप्स लेने की इसलिए जरूरत नहीं है कि हम बिजनेसमैन हैं ही नहीं। उन्हें बिजनेस टिप्स हैं वो किसी और को दें साहब। हमें डॉक्टर समुदाय को किसी से भी बिजनेस टिप्स लेने की जरूरत नहीं है। हम पूर्णतः सेवक हैं, हम किसी भी रूप में व्यापारी नहीं हैं।
डॉक्टर्स के डॉक्टर्स के ऊपर एक आरोप ये भी लगता है कि उनके पास में मोटी कमाई आती है और बीच में कई जगह एक वीडियो वायरल भी हुआ, मूवी के अंदर भी कुछ शॉर्ट्स इस तरह के आए कि वो जो कोटा में भी अभी कुछ दिन पहले ये बात आई थी कि किसी हॉस्पिटल ने मरे हुए व्यक्ति को रखा और उसके ऊपर चार्ज कर लिया, लाख डेढ़ लाख जो भी उसने बनाया था। तो इस तरह के मामले भी सामने आते हैं। सवाई माधोपुर के परिप्रेक्ष्य में बात करें तो कुछ एक कुछ दिन पहले एक रिपोर्ट हमें सूत्रों के हवाले से मिली थी जिसके अंदर यह था कि जो लैब्स हैं वो वेरीफाइड लैब्स नहीं है, कहीं ना कहीं वो भी कुछ इस तरह की गड़बड़ ये करती है। आप तो क्योंकि सामाजिक उससे एक्टिविटीज़ से जुड़े हुए हैं और संघ के भी आप पार्ट हैं, तो इस तरह की जो शिकायत आती है उनके ऊपर भी कहीं ना कहीं कार्रवाई भी एक्सपेक्ट करती है जनता आपसे।
सर, जनता इस सब चीज़ के लिए देश में एक सिस्टम है, कानून है, सरकार है, वो उस पर कार्रवाई करें। अगर कोई गलत कर रहा है, हम बिल्कुल उसके हिमायती नहीं हैं, बिल्कुल उसको सज़ा होनी चाहिए, कानून सम्मत सज़ा होनी चाहिए। देश के संविधान ने जो जिस जुर्म के लिए सज़ा निर्धारित की है, अगर कोई डॉक्टर वो जुर्म करता है, सौ फीसदी उसको वो सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन एक आदमी अगर गलती करता है, उसके लिए आप पूरे आठ लाख डॉक्टरों को अगर बदनाम करोगे तो हम इसका विरोध करेंगे, हम इसके खिलाफ अदालत में जाएंगे, हम आपके खिलाफ का आ, पुलिस में कंप्लेंट करेंगे। वो हमने किया।
डायरेक्ट मैसेज डॉक्टर बिंद्रा को आप हमारे माध्यम से क्या देना चाहेंगे अगर वो भी इस वीडियो को देखें तो?
मैं चाहता हूं डॉक्टर बिंद्रा साहब, आप डॉक्टर हैं, कैसे हैं वो मुझे नहीं पता, लेकिन आप कम से कम इस नोबल प्रोफेशन पर जो जनता का भरोसा है उसको रहने दें। आपके पास बहुत अलग तरीके होंगे अपना बिजनेस चमकाने का। मैं हाथ जोड़ के आपसे प्रार्थना करता हूं, उन तरीकों को अपनाएं, अपना बिजनेस चमकाएं, लेकिन डॉक्टर और जनता के बीच में खाई पैदा नहीं करें, नहीं तो इससे अराजकता पैदा होगी, समाज में अविश्वास की जो धारणा है वो बढ़ेगी। और वैसे मैं आज जानता हूँ कि इस देश की जनता आप जैसे लोगों को बहुत अच्छे से पहचानती है, इसलिए आपका ये वीडियो कहीं पे भी ट्रोल नहीं हुआ, केवल चूंकि हमारे पास आया है और हमने कहा इसलिए हमें जाना पड़ रहा है। बाकी जनता ने आपका ये वीडियो खारिज कर दिया है। मैं चाहता हूं भविष्य में आप इस तरह की हरकतें न करें और समाज को बांटने का काम न करें।